हलो दोस्तो, यह कहानी है एक गरीब पिता और उसकी बेटी की एक बार वह गरीब अपनी बेटी को उसके स्कूल से लेकर सहर के एक महगे होटल में पहुँचा उस व्यक्ति के फटे पुराने कप्ले पहने हुई थे और उसकी बेटी इसकूल की डेस पहने हुई थी जब दोनों होटल के अंदर पहुंचे तो बेटर ने पूछा सर आप क्या खाना पसंद करेंगे आप अपना ओर्डर बता दीजिए तब उस ब्यक्ति ने कहा कि आप मेरी बेटी के लिए एक प्रेट पाब भाजी लेकर आ जाईए बस बेटर ने कहा सर आप कुछ नहीं लेंगे आप के लिए भी कुछ लेकर आउं तो गरीब बेटी ने कहा मेरी लिए कुछ नहीं आज मेरी बेटी के लिए पार्टी है मैंने इस से बादा किया था कि अगर तुम इस जिले में दसमी किलास में टॉप करोगी तो मैं सबसे मेह के होटर में पार्टी दूँगा तो आप सिर्फ बच्चे के लिए पाब भाजी ले आईए बेटर ये बात सुनते ही दौड कर अपने मालक के पास गया और बोला कि सर आपको एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरी सेलरी से पैसे काट लेना लेकिन आज मैं चाहता हूँ कि उस बच्ची के साथ उसके पिता को भी एक प्लेट पाब भाजी खलाए जाए जो कि उस बच्ची ने पूरे जिले में दस्मी क्लास में टॉप किया है वह गरीब पिता है ज्यादा पैसे नहीं होंगे इसलिए कह रहा है सिर पच्ची के लिए ले आओ होटल के मालक ने जब ये बात सुनी तो मुस्कराते हुए बोला तुम उसके पिता के लिए पाब भाजी लेकर जाओ उसके लिए भी लेकर जाओ पैसे मत लेना चार पाब भाजी पैक करवा कर ले जाओ और दो तिन किलो मठाई भी ले जाओ और उससे कहना ये पाटी होटल की तरफ से है आप ये मठाई ले जाए और जस्न मनाईए जब बेटर ने दो प्लेट पाब भाजी लेकर गया तो वह व्यक्ति चौक गया और बोला मैंने तो एक ही मंगाई थी मेरे पास पैसे नहीं है बेटर बोला अरे सर सरमिंदा मत किजिए ये पारटी होटल की तरफ से है आपकी बेटी हमारी बेटी ने टॉप किया है ये मिठाईया ले जाईए और जस्मनाईए पिता और बेटी खुस हो गए और चले गए कई साल बीट गए उस गरीब पिता की लड़की अब यूपियसी की तियारी करके कलेटर बन चुकी थी और इतफाग से उसी सहर में उसकी पोस्टिंग होई थी उस लड़की ने उस होटल में सुचना पहुचा दी की मैं उस होटल में लंच करने के लिए आ रही हूँ होटल के मालक ने जब यह सुना तो होटल को पूरी तरह से सजवा दिया गाव में ये बात पूरी तरह से फैल गई और कस्वे के सभी लोग उन्हें देखने के लिए आने लगे कलेक्टर अपने पिता के साथ उस होटल में पहुची कलेक्टर ने होटल के मालक से कहा कि सायद आप मुझे पहचानते नहीं हैं हम वही पिता पुत्री हैं जो हमारे लिए टैंथ क्लास टॉप करने पर आपने मुझे पारटी दी थी हम वही पिता पुत्री हैं आज फिर से आए हैं और आज पारटी हम देंगे आपको आपके पूरे स्टाप को पूरे गाउं को क्योंकि आपने गरीवी का सम्मान किया है आपने उस दिन जो पारटी दी थी मुझे बताया कि मुझे कितनी और उटाई तक पहुँचना हैं कितनी और बड़ी मंजिल को छूना हैं आपने नई प्रेणा दी थी और आज मैं उसी प्रेणा का एहसान चुकारने के लिए आई हूँ वो मैडम ये सब बातें कहती जा रही थी और उनके आखों में आशू बहते जा रहे थे दोस्तों ये कहानी हमें सिखाती है कि कभी भी किसी गरीव का मजाक मत उलाना हो सके तो उसकी मदद करना और अगर मदद ना कर शको तो उसका मजाक मत उलाना क्योंकि वो सब देख रहा है बनना है तो उसकी नजर में अच्छा बनिए जहां भी रहिए कर दखाईए कुछ ऐसा कि दुनिया करनी चाहे आपके जैसा दोस्तो अगर ये कहानी आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करेंगे अपने दोस्तों के साथ सेर करेंगे और चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लेंगे धन्यवाद